नमस्कार्व निशिवाटर अर्स वक्त आप देख रहे हैं न्यूस वर्ल्ड एंडिया चुनाव आते ही सियासी उलट-पुलट चालू हो जाती है और इसी बात को मद्दे नजर रख आप देख सकते हैं कि उत्राखण में भी 14 फरवरी को चुनाव का आयोजन होने जा रहा है और इसी बात को मद्दे नजर रख यहां पर बीजेपी कॉंग्रेस में फिर से अदला बदली का महौल चालू हो चुका है पहले कॉंग्रेस से बीजेपी में आया हरक सिंग रावत फिर से अब चुनावी चर्चा बन चुके हैं और अब वो बीजेपी छोड़कर कॉंग्र अब वो कहीं न कहीं अरक सिंग रावत कॉंग्रिस का दावन थामने के लिए तैयार हो चुके है और इसी बात का क्या असर जनता पर भी पढ़ रहा है क्या चुनाव पर इसी बात का असर पढ़ेगा इसी बात को मद्दे नजरक हम लोगों से बातचीत करेंगे और जनता की र दानसाबा चुनाव नजदी के चौदा फरवरी को चुनाव का आयो जना है और उस बीच हरक सिंग रावत की तिनी बड़ी ख़बर आई कि उन्होंने उनको बीजेभी से निशकार इसका दिया गया तो इस पर आप क्या कहींगे यही कहूंगी कि यह आज कल की सियासी चाल ह जहां पलड़ा भारी देखा वहीं का रूख कर लिया आजकल यह बहुत ट्रेंड चल रहा है यह क्योंकि ना तो मेरी कोई बीजेपी साहता कर रही है ना मेरी कोई कांग्रेस साहता कर रही है तो मुझे किसी का ढर नहीं है ना तो मेरी पैंशन बंदी है खरक सिंग रावत कांग्रेस के उसमें मैं रोज जाती हूं लेकिन कोई भी मेरी किसी टाइप की भी ना सुनवाई नहीं हो रही है तो इसलिए मैं यह सरकार से जरखास करना चाहती हूं कि कम से कम हमारे दो भुजूर्ग लोगों की सुने तो सही कम से कम और हारक सिंग रावत जी का क्या है अरक सिंग रावत की अदला बदली कोई बड़ा पहलू कर सकती है तो मुद्दा उठे गाई यह तो उठे गाई ही क्योंकि जब चुना बिल्कुल नजदी क्या तब तुम अल्टा पल्टी कर रहे हो तो कांग्रेस में जब तुम इतना कांग्रेस भवन में आते थे तो इस वार बीजेपी की जीतने के उमीद है तो बीजेपी को ही वो कर दो सपोर्ट करो यह नहीं होना चाहिए जिस आप दल में हो उसी दल को सपोर्ट करना चाहिए कि अब यह तो मुझे पता नहीं क्योंकि मेरे को मेरे को मैंने जाके जज किया उनको ना मुझे पता है क्योंकि हम तो छोटी जब हमारी पेंशन नहीं लग रही तो अपना ही डोना खतम नहीं हो रहा तो उनको क्या जेखू वेटा मैं यह बताइए ना मुझे हम दो जने है हम बुजुर्ग लोग है दोनों ना तो हमारी पेंशन बंदरी है आज मैं धन्जन योजना में गई तो वहां पर मुझे जवाब मिला कि आपका खाता अल्रेडी खुला हुआ है वो सिरफ उन लोगों के लिए अब इस्टाम मैं चाय बेच के गुजारा कर रही हूं मैं तो मो लोग कहते हैं अब हमें पता नहीं कि उन्होंने चाय बेची है या नहीं बेची है सुनने में आया है कि उन्होंने चाय बेची थी तो उनको आम एक 64 साल की बुजुर्ग लेडी की आवास सुनाई नहीं देरी क्या यह कहना चाहती हूं मैं बस कि मेरी प्रेंशन बंदे किस 2022 विदान सबस्ट चुनाव को लेकर सरकारों में दनाव पहले से ही चली आlaisobuses चानती है कि किस तरहिकीं का महाँ ऑपको ये बताना चाहता शाथ किसी चुनाव पर बोलने वाला उना है किसी पार्टी पर माता जी कि एक बात मैने सुनी तो माता जी का अमीर वर्ग का समाज कभी किसी को समान रूप से देखना ही नहीं चाहता और दूसरा कि सब अतिरिक्त के चक्कर में पड़े हुएं कोई रिक्तिस्तानों की पूर्ती नहीं करता और पहली वाद तो यह है कि माप मीडियम के माध्यम से भी आप मीडिया वा लोगों भी यह क कीमत लगा रिखिए आप यह समझिये कि यह जो पैट्रोल है यह खाद्य परदार्त है इस पर आपने कीमत लगा रिखिए क्यों मुझे यह समझाईए भाई कीमत लगाने की आप पे पैसा है तो सब कुछ है आप पे पैसा नहीं है आप पे डिरेक्ली आप किसी भी कहीं पे तो आपके सबसे क्या लगता है कि 2022 विधानसवार चुना में क्या बदलावा सकता है देखे बदलाव तो यह है कि हमारे देश में एक भेड़ चाल है और एक ग्लैमराइजेशन है और हमारे देश में लोग जब तक जागरुक नहीं होंगे कि हमें अपने गाउं के लिए क्या डबलफ होना चीए यह लोगों की mentality बहुत गलत है क्योंकि जब लोगी सही नहीं होंगे तो सरकार उनको कहां से सही मिलेगी जैसी राजा जैसी प्रजा वैसी राजा एक्जामपल वही है आप कहीं पर भी उटाके देख लीजे हमें सिक्षा free में चाहिए रहती है तो अंग्रेश ने यहां पर चोटी से और बड़ी पार्टी को डोनेट कौन करता है आप यह कभी दिमाग लगा है किसी ने इतना पड़े हैं सब हर कोई भाई पीचो करके बैठा हुआ उनको परचार करने इतना पैसा जो सकता है जैसा भ作 बने तो मेरि नुसार तो ना भाजपा स हईए से जाइब जाना कि समान रूप से सबको डेखे आज आप देख लिजे माता जी ने बताया जैसे मेरे घर नहीं यह लोगों पर करोड़ रुपे पड़ा हुआ है क्या लगाया माता जी को दे दिया औरे सब छोड़ के जाना है यहां पर संसार में सब कुछ फ्री है तुमने कीमत लगा रिक्षी है अगर गरीबों को बाट देता तो आज यह स्थिति ना होती ना यह बदनामी होती हमारे जैसे मतब कि हम जैसे लोग बिल्कुल बटक बटक के चाय बेच के गुजारा कर रहे हैं लेकिन लोगों के घर से 300-300 क्रोड रुपे निकल रहे हैं तो वह कहां जा र कई विधायक बाचपा में गए हैं तो आप यह सवाल उनसे भी जाके पूछ सकती हैं कि ऐसा हो क्यों करें कांग्रेश छोड़के आप इदर गए लोगों को यह समझना चाहिए भाई कि देश में दोई की सरकार है अमीर वैपारियों की और किसान की भीए मेरे दादा ने द हरेक सिंग ने क्या क्या है कभी आपने पूचा कि चीज़े कि भाई वह तुम कॉंग्रेस में थे पहले अब तुम भाच्पा में क्यों बहें कुस तो रीजन पूस्ते उनसे भी तो लोग जंता को पता चलता आज तो नफरत की राजनीती फैलाई जा रही है देगे मैं तो सिंपल सा फार्मूला जानता हूं यदि किसी व्यक्ति को बर्बाद करना है तो उसे नफरत सिखा दो आप जितने भी हमारे मापरुस्ते वो प्रेम यह सब सिखा रहे दे लोगों को आज आप देख लीजिए सोसल मीडिया के माध्यम से नफरत फैलाई जा रही है और नफरत सीखने वाला आदमी श्यम अपनी ही आच में जलके मर जाता है उसे मानने की जुरत ही नहीं है अज आप क सबसद्र लोगों से जानते की 2022 विधानसभा चुनाफ को लेकर किस तरहीं का महौल बना हुआ है तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि 2022 विधान सभा चुनाव नजदी के और ऐसे में राजनेताओं की अदला बदली उठक पटक स्टार्ट हो चुकी है और उसी भी छरक सिंग रावत की एक बड़ी ख़बर आती है कि वो अपनी उनको बीजेपी ने निश्कारिस्त कर दिया ह तो आप कि गहें गें तो ऐसे रहता हिए जब आपनी जगह सब सही है जो काम अच्छा करते है वो अच्छा तो आपको क्या लगता है कि हरक सिंग रावत की अदला बदली से कॉंग्रेस में शामिल होने से क्या राजनीती में फरक पहुचेगा? ने कोई फरक नी पड़ेगा. इसमें कोई फरक नी पड़ेगा. क्योंकि जो नेदा और रहेगा वी अच्छे काम करेगा. यही है. तो आपको क्या लगता है कि 2022 विधानजबा चुनाव में हरक सिंग रावत का ये पहलू आम जंता पर क्या असर डालेगा? कि आपका बीजेपी से कॉंग्रेस में वोट डालने का फैसला बदलेगा या कॉंग्रेस से बीजेपी में? बीजेपी आपनी जगा पर वो काम सही कर रही है ह किस तरीके का महाल बना हुए。 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर जैसे कि मैंने आपको बताया है कि हम राजनेतिक दलो की उलट-पुलट के बारे में यहां पर बातचीत करने आये हैं तो और लोगों से भी राय जानेंगे कि इसको बात ध्यान में रखके क्या वो सोचते हैं जैसे कि आप जानते हैं कि 2022 विधानसभा चुनाव उतराखंड में नगस्दीक है चौदा फरवरी को यहां चुनाव का योजन होना है इस पर आप क्या कहेंगे उपर से हराक सिंग रावत की इत्ती बड़ी ख़बर की उन्हें पार्टी से निश्कारित कर दिया गया है तो राजनीती में सारी की सारी उथल-बुथल का सार सिधा सिधा जो है कांग्रेस को मिलेगा इसका पैदा तो क्योंकि दो सिटे तो और अगर वो जीतते हैं तीन सिटे जीते लेते हैं तो एक बड़ा उलट फेर जो हो सकता है यहां पर इनका छोड़ना अरक सिंग रावत का बीजेप को बीजेप के जाद अच्छा नहीं है इसका फैदा सारा कॉंगरेस को मिल्दा है जिन तीन सिटों की बायत हरक सिंग रावत ने बीजेप में करी क्या वो आपको लगता है कि कॉंग्रेस दे पाएगे अच्छा नहीं देखे बात अबसरवादी है ना हरे कोई अबसरवादी है राजनीती कमला अबसरवादी अगर उनको लगता है कि यह जीत लेंगे सिट महां से उनको देनी पड़ेगी लेकिन लगता नहीं है कि जो सिट की बात वो कर रहे हैं वहां काउ जीतने देंगे उन जिसे कहते हैं, चुनावी मूट जिसे कहेंगे, उसी बात को मद्दे नजर अख जो इतनी बड़ी हेर्फेवर हुई है, कॉंग्रेस पार्टी को छोड़कर पहले बीजेपी मेराक सिंगरावत आए, अब बीजेपी से हाराक सिंगरावत फिर कॉंग्रेस का दामन थामने के ल कुछ परिवर्तन तो सब चाते ही है, अब किस तोना का परिवर्तन आएगा वो तो अब देखने हली बात है, क्योंकि बागी उलट फिर कर देंगे हरक सिंगरावत, जैसे कि इनोंने बताया कि चुनावी मन, जो कि बहुत बड़ी बात है, लगातार उलट फिर सरकारों की हो चुनाव अब आच चुके है, बिल्कुल सीमा पर है, 14 फर्वरी को यहां उत्राफिंड में चुनाव होने जा रहा है, इस से बीच एक बहुत बड़ी ख़बर आती है, कि बीजेपी से हरक सिंग रावत को निश्कारित कर दिया गया, इस पर आप क्या खाएंगे? नहीं, वो तो यह है कि जहीने फाइदा मिलता है, वहीं चल जाते हैं, हाना, जैसे कॉंग्रेस होलों ने कुछ वो दिया है, तो वहां चले जाते हैं, बीजीपी में आ जाते हैं कभी, तो इस वजए से साथ अंदर की कोई बात हो, इसलिए पार्टी ने वो कर दिया, उत्राखंड में क्यों ऐसे चुनावी हेर फेर होते हैं, राजनेता क्यों अपनी गद्धी चोड़कर दूसरी पार्टी पर जाने के लिए तयार होते हैं, उत्राखंड में तो खैर पहले से भी है, बाकी जगह भी हो रहा है, जैसे यूपी का आप देख रहे होंगे, आज जो वो थे, कंडिडेट थे, जैसा कि आमने मूड बनाया हुआ था, एक चुनावी मूड जिसे कहेंगे जनता का, उसके बाद जब ये बड़ी ख़बर आती है, कि वन मंतरी को, क्याविनेट मंतरी को बीजेपी से निश्कारित कर दिया गया है, और अब कहीं न कहीं हरक सिं जो सपोर्ट करते हैं, फरक तो पढ़ेगा, वैसे ऐसी बात नहीं है, जैसे कुछ जो बन्दे थे, जो हरक सिंग रावत है, उनको सपोर्ट करते थे, हो सकता है, उनके वोट उसमें जाए, लेकिन ऐसे मैं तो इमेजी खराब होती है, नेता की जो है, पर कहीं नहीं हरक सिं अभी कुछ समय बाद पता चली जाएगा तो जैसे कि इन्होंने बताया कि वो तो वक्त बताएगा कि 2022 विदान सब चुनाम में कौन सक्ता का असल हगदार होगा इसकी और मते नजर्रक हम जनता का और मूट जानेंगे क्या सोचती है जनता कि सच में हरक सिंग रावत वाके में कॉंग्रेस में जाकर कमाल दिखाएंगे क्या इस बार लकी चैंप घोशिद हो जाएंगे हरक सिंग रावत कॉंग्रेस में जाते तो चलिए और लोगों से जानते हरक सिंग रावत हरक सिंग रावत और हरक सिंग रावत आज चारों तरफ अगभार से लेकर न्यूस चैनल क जो बीजेपी ने इतना बड़ा कदम उठाया है कि कैबिनेट मंत्रियों और वन मंत्री को निशकारित कर दिया गया उनके पद से और छे सालों के लिए उनको वहां से हटा दिया गया है और कहीं न कहीं हरक सिंग रावत इस बात को मद्दे नजर रख इधर उधर देखते हु यह भी बहुत बड़ी बात साबित हो सकती है कि क्या उन्हें वाके में माफी मांगनी पड़ेगी और जन्ता से हमने उनकी राय जानी कि किस तरीके से वो इस बात को सोच रखते हैं कि क्या उनका फरक सच में अब चुनाब पर पढ़ सकता है क्या कॉंग्रिस के लिए हरक सि कि रावत क्या कामाल दिखाते हैं बीजेपी से चूट कर अब कॉंग्रस में जाकर फिलाल इस रिपोर्ट में इस इतना ही नियूस वोल इंडिया साथ बने रहे नमस्कार